दिल्ली से है श्री प्रकाश जी स्वागत है आपका नमस्कार मैडम जी नमस्कार सर कर देखेंग जी जनाब आपका स्वागत है जैईन नमस्कार कैंठी जैईन पता ही क्या साथ हूँ किन साथ एक तो गौन क्या मंगा रहता है जी आपके यहां के, उसको जब मैं लेता हूँ तो वो मुह में सी पकता है जी, एक तो इसका बताएं मेरे को, और जैसे आपकी संसा से एक दो दवा इचल रही है, तो उसके लेने का प्रेक कितना होना क्या है तो एक यह सवाल है जी, और एके पिता जी के बारे में पूछा था, मैंने आज से दो तिन दिन पहले करीटी आज से बात हुई थी, तो अच्छी साल उनकी एज है, उनको में प्रोब्लम तो कब्ज की है जी, और दूसरा दिती रहता है जी, चरीर में कमजोरी है, और मेमोरी बीक है, एक उसके बार में पूछना था, आपको कुछ फाइदा शुरू हो गया? मैं वो गौन चया तो ले रहा हूं जी, लेकिन लेता हो ना, तो वो जैसे मों में टालते ही, तर उदर चिपक जबता है, उसका लेने जबते ही कर थोड़ा बता दिता, नहीं कितने दिन से ले रहे है, कुछ फाइ कि कई हो सकते हैं, मलाई में मिला ले, थोड़ी देर छोड़ दें, तो ये मलाई को पी लेता है, आदा घंटे के अंदर, या इसको पानी में मिला दें, जरा से पानी में, एक चमच पानी में, आदा चमच पानी में डाल के छोड़ दें, तो ये पानी को पी लेगा, और और अभी शुरुवात हुई है जिस तरह से आप इसकी गोलियां भी बनाई जा सकती है और खाली कैपसूल मिलते हैं उसमें भरके ले सकते हैं तरीका वो जो आपको आसानी से हो जाए इस तरह लेना शुरू करें अभी फाइदा शुरू हो जाना चाहिए और पता जी का ऐसी खाल लगी है देखिए बहुत कीमती हैं दुनिया में माबाप जिनके भी जिन्दा हैं वो बहुत किस्मत वाले लोग है और पिताजी के लिए कोई नसका अगर आपने नहीं लिया है तो उनके लिए एक चुटकी नमक जैतून और एक चुटकी खाने का सोड़ा है नमक जैत असली लें और दो गिलास पानी मिला दें मिक्स हो जाता है असानी से पानी का साथ भी नहीं वदलता यह पानी उन्हें पिलाना है और अलसी को हलका सा भून लें अलसी तो आप जानते हैं अलसी और धनिया हलका सा भून के इसका पौडर बना कर रख लें एक चमच यह दोनो भी बिस्वास्त हो सकते है.